फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। GST में E-invoice को लेकर एक काफी बड़ा Judgement आया है, उसमें E-invoice को जनरेट ना करने के लिए लगाई गई Penalty के लिए काफी बड़ी रिलीफ यहाँ पर दी है ऑनरेबल कोर्ट ने। और ये वाला जो Judgement है इस ये आपकी काफी हेल्प करेगा जब भी आप अपने नोटिस अगेंस्ट में रिप्लाई बनाएंगे या फिर आप जो है उसके अगेंस्ट में अपील फाइल करेंगे। ऑर्डर अगेंस्ट में जब आप अपील फाइल करने जाएंगे तो ये वाला Judgement जो है आपकी काफी बड़ी रिलीफ देगा। ये अपने आप में एक यूनिक Judgement भी है। तो GST में अगर आपने भी ये वाली मिस्टेक कर दी इनवॉइस में तो आपको Penalty लग सकती है, तो आपको भी अलर्ट रहने की रिक्वायरमेंट है। अब इस तरह की जो चीजें हैं उनको ट्रैक किया जा रहा है और Penalty लगाई जा रही है। तो जो कोई भी इस वीडियो को देख रहे हो वो इस चीज को तुरंत के तुरंत फॉलो करना स्टार्ट कर दे। मैं बता देता हूँ यहाँ पर आप क्या गलती कर रहे होंगे। सबसे पहले यहाँ समझिएगा, जो प्रे की गई है, पेटिशनर ने प्रे की है कि उनके अगेंस्ट में जो ये इम्पंज ऑर्डर पास किया गया है इसमें Penalty लगाई गई है उसको Quash कर दिया जाए। अब यहाँ पर जो पेटिशनर है उनके ऊपर जो Penalty लगाई गई थी वो one lakh forty four thousand approx की थी। ये Penalty ऑर्डर उनके अगेंस्ट में पास हुआ था, जिसके लिए उन्होंने जो है यहाँ पर रिट पिटिशन फाइल की। ऑनरेबल कोर्ट ने इस इस वाले केस में फैक्ट्स को कंसिडर किया और Judgement जो है एसएससी के फेवर में आया है। लेकिन फिर भी आपको जो है अलर्ट रहने की रिक्वायरमेंट क्यों है, ध्यान से समझिएगा क्यों है। जो पेटिशनर है वो कॉटन बेल्स का काम करते हैं। जब उनके कॉटन बेल्स जो ये ट्रांसपोर्ट हो रहे थे, ये जो गुड्स जब वो ट्रांसपोर्ट कर रहे थे तो उनका जो गुड्स है उसको जिस भी ट्रांसपोर्टर के थ्रू वो ट्रांसपोर्ट हो रहा होगा उसको जो है रोक लिया गया और जो गुड्स है उनको डिटेन कर लिया गया। चार्ज क्या लगाए गए, चार्ज समझिएगा। चार्ज इस ये लगाया गया है कि आपने जो है ये जो आप ट्रांजेक्शन एग्जीक्यूट कर रहे हैं या फिर जो गुड्स आप ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं उसका आपने E invoice generate नहीं किया। तो GST में तो ऐसे बहुत सारे एसएससी होंगे जो कि अपने जी GST में E invoice applicable होने के बाद भी जो है उसको टाइम लिमिट के अंदर जनरेट नहीं करते। वो कहते हैं कि सर हम एक साथ बाद में कर लेंगे। कुछ लोग जो है एक महीने में करते हैं, कुछ तीन महीने में भी करते हैं। अब यहां पर आप एक चीज समझ लीजिए, अगर किसी एसएससी के ऊपर E invoice applicable है और वो गुड्स के लिए, मतलब वो गुड्स में डील करते हैं, तो उस केस में उनको पहले ही इनवॉइस generate करना है। अगर वो नॉर्मल इनवॉइस के बेस पर अपने गुड्स को ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, उसको डिलीवर कर रहे हैं, तो वो गलत है। अगर कहीं पर भी आपका गुड्स डिटेन्ड हो जाता है तो आपको उसमें Penalty लगेगी। यहां पर ये वाले एसएससी के और Penalty क्यों नहीं लगी वो अलग मैटर है। यहां पर जो मैटर है वो बिल्कुल डिफरेंट है। तो ये वाली रिलैक्सेशन आपको उस केस में नहीं मिल पाएगी। ध्यान से समझिएगा क्यों नहीं मिलेगी। पेटिशनर का यहां पर यह कहना है कि सर हमारी टर्नओवर जो है वो अभी तक पांच करोड़ नहीं हुई है। तो जिन लोगों की टर्नओवर GST में पांच करोड़ से ज्यादा हो गई है पिछले किसी भी साल को लेकर, समझो सत्रह से लेकर सत्रह अठारह से लेकर, अगर उनकी किसी भी साल में पांच करोड़ से ऊपर थी तो उनके लिए इनवॉइस applicable है। और ये जो रूल है ये तो पिछले साल से आया हुआ है। तो यहां पर एसएससी को रिलैक्सेशन मिलने के लिए ये पॉइंट यहां पर इनके फेवर में आ गया, क्योंकि इन्होंने कहा कि सर हमारी जो टर्नओवर है वो पिछले किसी भी साल में जो है पांच करोड़ से ज्यादा नहीं थी, हमारी टर्नओवर जो है पांच करोड़ से कम थी। अब यहां पर उसमें भी एक पॉइंट है, क्या कि इनका ये कहना है कि जो टर्नओवर है 18-19 में वो गलती से पांच करोड़ से ज्यादा दिखाई गई थी, लेकिन इन्होंने उसको जीएसटीआर 9 जो कि इनकी एनुअल रिटर्न है उसमें उसको करेक्ट कर लिया था। तो ये पॉइंट जो है डिपार्टमेंट की तरफ से जो लर्न काउंसिल है उन्होंने भी एक्सेप्ट किया, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि सर यहाँ पर ये पेटिशन जो है ये सस्टेन नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अभी एसएससी के पास जो है वो एक रेमेडी अवेलेबल है कि वो अपील फाइल करें इसके रिगार्डिंग। लेकिन ऑनरेबल कोर्ट ने फिर भी इस हार्डशिप को यहाँ पर कंसीडर किया, कहा कि जो इनके गुड्स हैं उनको रिलीज किया जाए, जो भी अमाउंट पेटिशनर ने दी है उसको रिफंड किया जाए। अब यहाँ पर ध्यान से समझिएगा कि पेटिशनर ने जो है इंपंज ऑर्डर जो इनके अगेंस्ट में पास हो गया, इन्होंने कहा कि हमारी जो टर्नओवर है वो पांच करोड़ से कम है, इस केस में जो है ये जो ऑर्डर पास हुआ है इसको क्वैश किया जाना चाहिए, लेकिन जो गुड्स रिलीज हुए हैं वो तो पहले Penalty जमा होती है उसके बाद रिलीज होते हैं। तो फिर इसके लिए यहाँ पर जो है ऑनरेबल कोर्ट ने कहा कि जो भी आपने इनसे Penalty के नाम पर अमाउंट लिया हुआ है उसको आप इनको रिफंड करेंगे। If such application is filed, the respondent are directed to consider and dispose the same. लेकिन उसके लिए भी जो है एसएससी को जो है वो एप्लीकेशन फाइल करनी होगी। तो यहाँ पर तो इस केस में रिलीफ मिल गई, लेकिन जरूरी नहीं है कि हर केस में जो है आपको रिलीफ मिले, क्योंकि अगर आपके ऊपर E-Invoice की एप्लीकेबिलिटी आ रही है तो आप पहले इनवॉइस जनरेट करेंगे, उसके साथ ई वे बिल जनरेट करेंगे, उसके बाद जो है आपकी जो गुड्स की डिलीवरी है वो स्टार्ट होगी। जो भी आप जिस भी ट्रांसपोर्ट के थ्रू उसको ट्रांसपोर्ट कर रहे होंगे, अगर आपने ये करा कि पहले आपने नॉर्मल इनवॉइस के बेस पर भेज दिया और फिर बाद में आपने किसी दिन बैठकर सारे एक साथ बना लिए इनवॉइस, हालांकि GST portal इस चीज को अलाउड करता है, GST portal पर इसके लिए अलग से एडवाइजरी भी आई थी, लेकिन ध्यान रहे वो एक एडवाइजरी थी, वो कोई नोटिफिकेशन या सर्कुलर नहीं था। जबकि एक्ट में यही लिखा हुआ है कि अगर आपने E invoice generate नहीं किया, आपके ऊपर इनवॉइस एप्लीकेबल है, तो आपका इनवॉइस जो है वैलिड नहीं माना जाएगा और जो पेनल्टीज हैं E invoice की, ई वे बिल जनरेट ना करने की, वो सारी की सारी जो है आपके ऊपर इनिशिएट हो सकती हैं। तो इस चीज का ध्यान रखिए, इस वीडियो को शेयर भी करें। इसी टाइप के काफी सारे जजमेंट वीडियोज मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं। बेसिक फाइलिंग्स, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस और जो भी नए अपडेट्स आते हैं वो सब कुछ यहाँ पर अपलोडेड है। चैनल का जो पर्पज है फुल्ली एजुकेशनल है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें, वीडियो जरूर देखें। ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू।